सबाबतिश जी आप जब बहुत ये आर्टिकुलेट वे में दो अलग अलग घटनाओं को जोड़ करके अभी पस्तूत कर रहे थे मुझे जुरूर लगता है कि देश में जो लोग लेखन के शौकिन है वे जुरूर इस पर अब गौर करेंगे लिखेंगे कि ये 250 सत्र ये अपने आप में समय व्यतित हुआ ऐसा नहीं है एक विचार यात्रा भी रही है जैसा आपने कहा कि कभी एक बिल ऐसा आया था तो जाते जाते उसी के बिलकुल अलग साथ नया बिल इस प्रकार चे आया समय बदलता गया परिस्तितियां बदलती गई और इस सदन ने बदली हुई परिस्तितियों को आत्मसाथ करते हुए अपने को ढ़ालने का प्रयास किया मैं समझता हुई यह बहुत बड़ी चीज है और इसके लिए सदन के सभी सदस जिन्होंने तक तक काम किया वो बदाई के पाप है वाना किसीको लग सकता है वे बीच साल पहले मैंने तो हिस्तेंट लिया थब मैं कैसे बदल सकता हूँ लेकिन आपने जिसप्रकार से आटिकुलेट करके इस बात को पस्तूद किया Bak हमारी विचार यात्रा का प्रतिभीम है भारत की विकास यात्रा का प्रतिबिम है और वैस्विक परिवेश में भारत किस प्रकार चे नहीं नहीं बातों को लीड करने का सामर्थ रखता है उसका उसमें प्रतिबिम है और ये काम इस सदन से हुआ है इसलिए सदन अपने आप में गवरवनुखव करता है मेरे लिए सर्भागे का विशे है कि आज इस महत्वपुन अवसर का साक्षी बनने का और इसमें सरीख होने का मुझे अवसर मिला है ये साब कह सकते हैं कि कभी चर्चा चल रही थी समिधान निर्माताओं के बीच में कि सदन एक हो या दो हो लेकिन आनुभाव कहता है कि समिधान निर्माताओं ने जो व्यवस्था दी वो कितनी उपयूक तरही है और कितना बढ़िया कॉंटुबिशन किया है अगर नीचला सदन जमिन से जुड़ा हुआ है तो उपला सदन दूर तक देख सकता है और इस प्रकार से भारत की विकास यात्रा में नीचले सदन से जमिन से जुड़ी हुई ततकालिन चीजों का अगर पतिवीम व्यक्त होता है तो यहां बैठे हुए महनुभावों से क्योंकि उपर है उपर वाला जरा दूर का देख सकता है तो दूर की दृष्ट्री का भी अनुभाव इन दोनों का कॉमिनेशन इन हमारे दोनों सदनों से हमको देखने को बेलता है इस सदन ने कई इतियासिक फल देखे इतियास बनाया भी है और बनते हुए इतियास को देखा भी है और जरूरत पढ़ने पर उस इतियास को मोडने में भी इस सदन ने बहुत बड़ी सफलता पाई है उसी प्रकार से इस देश के गणमान ने दिग्जच माहरूप पुरुषों ने इस सदन का नित्रत्व किया है इस सदन में सहभाजिता की है और इसके कारण हमारे देश की इस विकास यात्रा को और आजाते के बाद के बहुत सी चीज़े गढ़नी थी अब तो पटाज साड़ साल के बाद बहुत सी चीज़े शेप ले लिया है दिकि वो सुरायत काल में फियर अफ अन्नोन से हमें गुजरना पड़ता था उस समय जिस मैचॉरिटी के साथ सबने नेत्रु तो किया है दिया है यह अपने आप में बहुत बड़ी बाद है अधनिस हभापती जी यह सदन की बड़ी विशेस्ता है और दो पहलू खास है एक तो उसका स्थाइत्व पर्मेनन कहें या इटर्नल कहें और दूसरा है विवीदता डावर्सिटी स्थाइट तो इसलिए है इटर्नल इसलिए है कि लोग सबादो भंग होती है यह इसका जन्म हुआ अब तक कभी इसको न भंग हुई है न भंग होना है यानि यह इटर्नल है लोग आएंगे जाएंगे लेकिन यह वबस्ता इटर्नल रहती है यह अपने उसकी एक विशेशता है और दूसरा है विवीदत को यहां राज्यों का प्रतनीजीत्व प्राफिकता है एक प्रकार से भारत के फैडरल स्ट्रक्चर की आत्मा यहां पर हर पल हमें प्रेरित कर होती है भारत की विवीदता है भारत की अनेक तांके एक तांके जो सुत्र है उसकी सबसे बड़ी ताकत इस सदन में नजर आती है और वो समय समय पर यह रिफ्लेक भी होती रहती है उसी प्रकार से उन विवीताओं के साथ हम जब आगे बढ़ते हैं तब इस सदन का एक और लाप भी है कि हर किसी के लिए चुनावी अख़ड़ा पार करना बहुत सरल नहीं होता है लेकिन देश हित में उनकी उप्योगीता कम नहीं होती है उनका अनुभव उनका सामर्थ है उतना ही मुल् तो यह एक ऐसी जगा है कि जहां इस प्रकार के सामर्थ हवान महानुभाव बिंडबे तक छेत्रों के अनुभवी लोग उनका लाप देश के राजनितिक जीवन को देश के निती निधारव के अंदर उनका बहुत बड़ा लाप मिलता है और समय समय में मिला वैज्यानिक ह खेल जगत के लोग हो कला जगत के लोग हो कलम के धनी हो ऐसे अनेक महानुभाव का लाप जिनके लिए चुनावी अखाड़े से निकल करके आना बहुत मुश्किल होता है लेकिन इस विवस्ता के कारण हमारी बौदीक संप्रदा का भी एक रीचनेस हमें इसे प्राप्त और इन धाइसो सत्रों में और मैं मानता हूँ उसका सबसे बड़ा उदहारण बाबा साब आमबेर कर स्वायम है क्योंकि किसने किसी कारण समको लोगसभा में पहुंचने नहीं दिया गया लेकिन यही तो राजसबा थी जहां बाबा साब आमबेर कर के कारण देश को बहुत लाब मिला और इसलिए इसलिए हम इस बात का गर्व करते हैं कि यह सदन है जहां से देश को बाबा साब आमबेर कर जैसे अनेक महापूर्शों का हमें बहुत ही लाब मिला ये भी देखा गया है कि एक लंबा कालखंड ऐसा था कि जहां बीपकिस जैसा कुछ खास नहीं था विरोध भाव भी बहुत कम था ऐसा एक बहुत बड़ा कालखंड और उस समय जो शासन ब्रवास सामेर जो लोग बैठे तो उनको वह सोभागे रहा कि उनको इसका बहुत डगर डगर पर शंगस रहते हैं डगर डगर पर विरोध भाव व्यक्त रहता है तेकि उस समय जो कि विरोध पर नके बराबर था इस सदन में ऐसे बहुत ही अनुभव और विद्वान लोग बैठे थे कि उन्होंने शासन व्यवस्ता में कभी भी निरंकुस्ता नहीं आने कि शासन में बैठे हुए लोगों को सही दिशा में जाने के लिए प्रेरित करने के कठोर काम इसी सदन में हुई है यह यह कितनी बड़ी सेवा हुई है इसका हम गर्व कर सकते हैं और यह हम सब के लिए मरणिग हैं अधनिस हभापती जी हमारे प्रथम उप्राश्पती जी दक्टर सर्वपली राधाक्रश्ण जी ने इस सदन के सबन में जो बात कही थी मैं उसको आपके सामने प्रस्तूत करना चाहूंगा डक्टर राधाक्रश्ण जी ने कहा था इसी चैर पर बैठ करके उन्हों ने कहा था और वो आज भी उतना ही उपयूगत है और आप प्रणव मुखर जी आधरने प्रणव मुखर जी के बात को उलेक करते हो या आप स्वयम अपना दर्द व्यक्ते करते हो यह सारी बाते उ और उसमें राधाक्रश्ण जी ने कहा था हमारे विचार हमारा व्यहवार और हमारी सोच ही दो सदनों वाली हमारी समसदिय प्राणाली के आउचित्य को साबित करेगी समिधान का हिस्सा बनी इस द्वी सदनिय व्यवस्ता की परिक्षा हमारे कामों से होगी हम पहली बार अपनी समसदिय प्राणाली में दो सदनों की शुरुवात कर रहे हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम अपनी सोच सामर्थ और समस्से देश को इस व्यवस्ता का अउचित्य साबित करें धाई सो सत्र की यात्रा के बाद अनुभव का इतना समपूर होने के बाद बर्तवान की और आने वाली पीडियों की दाई तो और बढ़ जाता है कि डाक्टर राधा क्रिशन जी ने जो अपेक्षा की थी कहीं हम उससे नीचे तो नहीं जा रहे हैं क्या हम उन अपेक्षाओं को पूरा कर रहे हैं या बदलते वे यूग में हम उन अपेक्षाओं को भी और अच्छा वैल्यू एडिक्सेश कर रहे हैं ये सोचने का छमय है और मुझे विश्वास है कि इस सदन की वर्तमान पीडी भी और आने वाली पीडी भी डॉक्टर राजा कृशन जी की नाप्रेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए निरंतर प्रयास करती रहेगी और उसे आने वाले दिनों में देश को अगर जैसा अभी आधाने सभाव अतजी ने कहा अगर हम पिसले 277 की विवेचना करें तो कई महत्वपूर्ण अइतिहासिक बीर यहां पास हुए हैं जो एक प्रकारते देश के कानून बने देश के जीवन को चलाने का आधार बने है और मैं भी पिसले अगर पांच साल का हि कि बात है कि अनेक महत्वपूर्ण घटनाओं का साक्षी बनने का आउसर मुझे भी मिला है विद्वत्ता पूर्ण हरे किसी के विचार सुनने का मुझे सहुभागी मिला है और कई बातों को नई सिरे से देखने का आउसर इसी सदन से मिला है और इसके लिए मैं खुद ला अनुभव किया है तो मेरे लिए आप सब के बीच कभी कभी आकर के सुनने का मोका मिलता है वो अपने आप में एक सोभाग्य है अगर हम पिछले पास साल के पौर देखें यही सदन है जिसने तीन तलाक का कानू होगा की नहीं होगा हरे को लगता तो यहीं पर अटक जाएगा लेकिन इसी सदन की मैचुरिटी है कि उसने एक बहुत बड़ा महतोपून विमन एमपावर्मेंट का काम इसी सदन में किया हमारे देश में आरक्षन के विलोक्यर के हर पल संगर्ष के बीज बोए गए है उसमसे तनाव पैदा करने के भरक्ष्वत प्रयास भी किये गए लेकिन ये गर्व की बात है कि इसी सदन ने सामान ने वरके गरीब परिवार का दस प्रतिश्वत आरक्षन का मिलने किया लेकिन देश में कहीं तनाव नहीं हुआ दिरोद भाव पैदा नहीं हुआ सहमती का भाव बना ये भी इसी सदन के कारण संभव हुआ है येसी प्रकार से हम जानते हैं जी एस्टी लंबे अर्षेते जो उकोभी शासन में जिसकी जिम्मेवारी है हर लेक ने मेहनत की कम्या है नहीं है सुधर निचाइए नहीं सुधर निचाइए ये सारी डिबेट चलती रहे हैं लेकर इसी सदन ने सर्व संभ गार करके देश को दिशा देने का काम किया है और अब उसी के कारण एक नए विश्वास के साथ भिश्व में हम अपनी बात रख पा रहे हैं 1964 में जो वादे किये जए थे कि एक साल के भीतर भीतर इस काम को कर दिया जाएगा जो नहीं हो पाया था वो धारा 370 और 351 इसी सदन और देश को दिशा देने का काम इस सदन ने पहने किया बाद में लोग सबने किया और इसलिए ये सदन अपने आप में देश की एकता खंडि ही है वो अपने आप में और ये भी एक विसेश्ता है इस सदन इस बात के लिए जिस बात को वियात करेगा कि समयधान के अंदर धारा 370 आई उसको इंट्रडूश करने वाले मिस्टर एन गोपाला स्वामी वो इस सदन के पहले नेता थे फर्स्ट लीडर थे वो तो उन्हो ने इसको रखा था और इसी सदन ले उसको निकालने का काम भी बड़े गवरों के साथ करके वो एक घटना अब इत्याहस बन चुकी है लेकिन यहीं पर हुआ है हमारा समयधान निर्माताओं ने हम लोकों को जोदाइत्व दिया है हमारी प्रात्मिक्ता है कल्यान कारी यहीं जृद्ध नोहेग है नियानि भारत एससच्छ हम कल्यान कारी राज के रूप में काम करें लेकिन अत्यत्य सेμο टाइम लोगों का दाई तो हैं राज्यों का भी कल्यान और यह दोनुत मिकर्के राज्यों केंडर में करके ही देश को अगे भढा सकते हैं और उसकाम को करने में इस सदन्ने क्योंकि ये राज्यका रिप्रेजेंटेशन पुरी ताकत के साथ करते हैं बहुत बड़ी भूमी का निभाई है और हमारी समयधानी संस्ताओं को ताकत देने का भी हमने क्याम किया है हमारा संगिय धाचा हमारा देश के विकास के लिए सबसे एहम शर्थ है और राज्य और केंद्र सरकारे मिल करके काम करें तभी प्रगति संबह होती है राजसाबा इस बात को सुनिशित करती है कि देश में केंद्र और राज्य सरकारे प्रतिद्वंदी नहीं है लेकिन हम प्रतिभागी बन करके सहभागी बन करके देश को आगे ले जाने का का करते हैं यहां जीन विचारों का आधान प्दान होता है उसका जो अर्क है जोएहां के परदेश्ञंदियों और राजय की सरकारों को बताते हैं राजय की सरकारों को उसके साथ जूड़ने के लिए प्रेरीज करने का काम जाने अन जाने भी सतर गुरूपे में करने की आवश्रक्ता होती है देश का विकास और राज्यों का विकास यह दो अलग चीज़े नहीं है राज्य के विकास के बिना देश का विकास संभव नहीं है और देश के विक नख्सा राजय के विकास के विपृत होगा तो भे राजय विकास नहीं कर पाएंगे और इस बातों को यह सदन सबसे जादा प्रटिवंबित करता है जीवंत ताकेख प्रतिविंदिद करता है लो कि बहुत Keith एन केंद्र सरकाय बनाती है उस नीतियों में राज्यों की अपेक्षाएं राज्यों की स्थीती राज्यों कानुभाव राज्यों की रोजमराजी दिक्कते उन बातों को सरकार की नीती निधारन में बहुती सटिक तरीके से कोई ला सकता है तो ये सदन ला सकता है इस सदन के सद सरक्षर को भी मिलता है भारत सरकार और राज्य सरकार मिलकर के देश को आगए सब काम एक साथ होने वाले नहीं है कि कुछ काम पांत साल होंगे तो कुछ अगले पांत साल होंगे लेकिन दिशा तय होती है और वो काम यहां से हो रहा है यह अपने आप में अधनिया सभावती जी 2003 में जब इस सदन के 200 साल हुई थे तब भी एक समारम होगा था और तब भी सरकार NDA की थी और अटल विहरी वाजपाई जी प्रधान मंत्री थे तो इस दोसों में सत्र के समाई जो अधनिया अटल जी का जो भाशन था बड़ा इंट्रेस्टिंग था उनकी बात करने का अपना एक लहजा था उन्होंने कहा था कि हमारे संसदिय लोकतंत्र की शक्ति बढ़ाने के लिए सेकंड चेंबर मोजूद है और उन्होंने ये भी चेतावनी दी थी कि इस सेकंड हाउस को कोई सेकंडरी हाउस बनाने की गलती न करें ये चेतावनी अटल जी ने दी दिए इस सेकंड हाउस को कभी भी सेकंडरी हाउस बनाने की गलती न करें अटल जी के उन बात को जब मैं पढ़ रहा था तो मुझे भी लगा कि कुछ कुछ को आज के समयंद में कुछ नए तरीके से अगर प्रस्तुत करना है तो मैं कहूंगा कि राजसभा सेकंड हाउस है सेकंडरी हाउस कभी भी नहीं है और भारत के विकास के लिए इसे सपोर्टिव हाउस बने रहना चाहिए जब हमारी समसद्य प्रणाली के 50 साल हुए तब अटल जी का एक भाशन हुआ था समसद्य प्रणाली के 50 साल और उस भाशन में बड़े कभी भाव से उन्होंने एक बात बताई थी उन्होंने कहा था एक नदी का प्रवाह तभी तक अच्छा रहता है जब तक कि उसके किनारे मजबूत होते हैं और उन्होंने कहा था कि भारत के समसद्य जो प्रवाह है वो हमारा जो लोक्तांत्रिक प्रक्रिया है एक किनारा लोकसभा है दूसरा किनारा राजसभा है ये दो मजबूत रहेगे तबी जाकर के लोक्तांत्रिक परंपराओं का प्रवाँ बहुत ही सत्रीक तरीके से आगे भड़ेगा ये बात अधर्णिय अतल जी ने उस समय कही थी ये एक बात निश्रीद है कि भारत फैडर स्रक्चर है विविताओं से बरा हुआ है तब ये भी अनिवारिय शर्थ है कि हमें राष्ट्रिय द्रश्रिकॉन से ओजन नहीं होना है राष्ट्रिय द्रश्रिकॉन को हमने हमेशा ही केंदरवर्ति रखना ही होगा लेकिन हमें राष्ट्रिय द्रश्रिकॉन के साथ छेत्री जो हीत है इसका संतुलन भी बहुत सठीक तरीके से बनाना पड़ेगा तभी जाकर के हम उस भाव को उस संतुलन के द्वारा आगे बढ़ा पाएंगे और ये काम सबसे अच्छे धंग से कहीं हो सकता है तो इस सदर्श में हो सकता है यहां के माननिय सद्दस्यों के द्वारा हो सकता है और मुझे विश्वास है कि वो काम करने में हम निरंतर प्र से चेक एंड बैलेंस का विचार उसके मूल सिध्धानतों के लिए बहुत ही महत्वपूर है लेकिन चेकिंग और क्रोगिंग इसके बीच अंतर बनाए रखना बहुत आवशक होता है बैलेंस एंड ब्लॉकिंग इसके बीच भी हमें बैलेंस बनाए रखना बहुत आवशक होता है एक प्रकार से हमारे अनेक महानुवाव ये बात बार-बार कहते हैं कि परी सदन चर्चा के लिए होना चाहिए समवाद के लिए होना चाहिए विचार विमस्ट के लिए होना चाहिए तीके से तीके स्वर में विवाद हो कोई उससे नुक्षान होने वाला नहीं है लेकिन कि आवसेख है कि रुकावटों के विजाएंट हम समवात का रास्ता चुने मैं आज हो सकता है मैं जिनका उलेक कर रहा हूं इसके सिवाई भी लोग होंगे लेकिन मैं दो दलों का आज मैं उलेक करना चाहूंगा एक NCP और दूसरा BGD और किसे का नाम छुट जाए तो मुझे सब्सक्राइब करना लेकिन मैं दो का उढलेक कर रहां कि इन दोलों दलों की विशेशता देखिए उन्होंने खुद ने डिसिपलीन ताही किया है कि हम वैल में नहीं जाएंगे और मैं देख रहा हूँ एक बार भी उन्हों के एक भी सद्धेशनी नियम को तोड़ा नहीं है हम सभी राजनितिक दलों को सीखना होगा including my party हम सब को सीखना होगा कि ये नियम का पानन करने के बावजुद भी ना एनसीपी की राजनितिक विकास यात्रा को कोई रुकावट आई है ना बीज़ेडी की राजनितिक विकास यात्रा को रुकावट आई है मतलब वेल में नजाकर के भी लोगों के दिल जीत सकते हैं लोगों का विश्वाज जीत सकते हैं ये और इसलिए मैं समझता हूँ including treasury bench हम लोगों ने ऐसी जो उच्छे परंपराएं दिर्बान जिनों ने की हैं उनका कोई राजरीतिक नुक्सान नहीं हुआ है क्यों न हम उनसे कुछ सिखें हमारे सामने मौजूद है और मैं चाहूंगा कि हम भी वहां बैठेते हैं हमने भी वह काम किया है और इसलिए और इसलिए मैं मैं सारे सदन के लिए कह रहा हूँ कि हम NCP BJD दोनों ने जियो ये बहुत उत्तम तरीके से इन चीज़ को डिसिप्लिन फॉलोग किया ये कभी ने कभी इसकी चर्चा भी होनी चाहिए उनका धन्यवाद करना चाहिए और मैं मानता हूंगा आज जब दाइसो सत्र कर रहे हैं तो यसे उत्तम जो घटना है उसका जिक्र होना चाहिए और लोकों के धन में लानी चाहिए मुझे विश्वाथ है कि सदन की गरिवा के दिशा में जो भी आवशक है उसको करने में सभी सदस अपने भूमिक आदा करते रहते हैं आपकी वेदना व् हम सब संक्तर लेंगे विशेश करके हम लोग भी लेंगे ताकि आपको कम से कम कस्थ हो आपकी भावनाओं का आदर हो और आप जैसा चाहते हैं वैसा ये सदन चलाने में हम आपके एक साथी बन करके सारे डिसिप्लिन को फॉलो करते हुँ करने का प्रयास करें इस संकल्प क के साथ मैं फिर एक बार इस महत्पून पड़ाव पर सब को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं और जिन्होंने यहां तक पहुंचाया है उन सब का धन्यवाद करते हुए मेरी वानी को विराम देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद जी मुझे तभी कस्ट होता है जभी देश को नस्ट होता है इतने ही अदरवाइस कोई Dr. Manmohan Singh ji Mr. Chairman, sir, it has been an honor to have served as a member of this August House since 1991. I have had the privilege to serve here as the leader of the opposition from 1990